ताजमहल की सुंदरता में चार चाँद लगाने वाली यमुना नदी अब किसी नाले से कम नजर नहीं आती है। यमुना नदी को स्वच्छ और निर्मल बनाने के लिए कितनी योजनाएँ बनाई गई, लेकिन वो योजनाएँ कागजी कार्रवाई तक ही सीमित रह गईं। ऐसे में जी ट्वेंटी देशों के डेलीगेशन को लेकर जिला प्रशासन यमुना नदी की सफाई के आदेश दे चुका है, लेकिन अभी तक आदेश कागजों तक ही सीमित रह गया है।
यमुना नदी को स्वच्छ और निर्मल बनाने के लिए भारत सरकार द्वारा कई योजनाएँ बनाई गईं, लेकिन वो योजनाएँ कागजी कार्रवाई तक ही सीमित रह गई। इस वक्त हम मौजूद हैं ताजमहल के पीछे दशहरा घाट पर, जहाँ आप देख सकते हैं कि जो यमुना की यमुना नदी है वो किसी नाले से कम नज़र नहीं आ रही है। जिस तरह से अगर देखा जाए कि उसका पानी एक काला पानी दिखाई दे रहा है। अगर बात की जाए, कई बार कई योजनाएँ बनाई गई यमुना को साफ़ करने के लिए, लेकिन वह योजनाएँ हैं कागजी कार्रवाई तक ही सीमित रह गई। जिस तरह से जी ट्वेंटी की अगर बात की जाए, जी ट्वेंटी को लेकर, जी ट्वेंटी को लेकर यमुना में पानी छोड़ने की भी बात कही गई थी, लेकिन अभी तक ऐसी कोई सुविधाएँ यहाँ पर देखने को नहीं मिल रही हैं। हमारे साथ यहाँ पर कुछ जो नदी से और क्षेत्र से काफ़ी समय से साथ में रहे हैं, आइए उनसे बात करेंगे। जो क्षेत्रीय लोग हैं और काफ़ी पुराने हैं, यहाँ की आ, कह सकते हैं कि यहाँ से एक एक चीज़ से वाकिफ़ हैं, उनसे बात करेंगे किस तरह का आ, जो नदी को लेकर अगर बात की जाए, गंदगी को लेकर, तो क्या समस्या है, क्यों साफ़ नहीं हो पा रही है गंदगी सर? इधर।
जी ट्वेंटी जो भी मेहमान आएँगे, हम तय दिल से, दिल की गहराइयों से स्वागत करेंगे। जो प्रयास किया जा रहा है आगरे के बारे में, एमजी रोड देखा, यमुना किनारा देखा, काफ़ी सफाई हो रही है, लेकिन सवाल है इसके बाद भी कुछ न कुछ ऐसी स्थितियाँ हैं, जैसे शाम तेरी जमुना महली, आज की तारीख में काला पानी दिखाई दे रहा है, सिर्फ नाला ही नाला है। शाम की जमुना में स्वच्छ जल होना चाहिए, स्वच्छ जल, न कि काला पानी होना चाहिए। जैसे दूध में चीनी, इसी तरह ताज के साथ जमुना नदी आवश्यक हो और सुंदर नदी हो, ताकि।
अच्छा सर, ये भी देखा सुना गया है कि ताजमहल की जो नींव है, जो यमुना नदी से कह सकते हैं कि उसको जो नींव है उसकी यमुना नदी की बहुत ज़रूरत है, और देखा जाए तो वो नींव भी इस वजह से खोखली होती जा रही है। क्या सच्चाई है इसके अंदर?
देखिए साहब, इतिहास के बारे में तो एक ही बात है, सच्चाई तो है जो इतिहास कहता है, हम इसको मानेंगे। लेकिन इतिहास के बारे में हम तो ऐसे ही तरह कहेंगे, आधा गिलास आधा गिलास भरा हुआ है, आधा गिलास पानी है। कुछ लोग कुछ कहते हैं, अब कुछ कहते हैं, किसी गाइड से पूछिए आप कि शाहजहाँ ने ताजमहल बनाने के हाथ काटे, कोई कहता नहीं काटे। हकीकत है तो काटे हैं।
लेकिन ये तो भगवान जाने इतिहास के में क्या है, वो मैं कह रहा हूँ, गिलास है, आधा खाली आधा भरा हुआ। इतिहास के बारे में सही जानकारी कोई नहीं जानता। बीता हुआ दिन, बीता हुए वर्ष कौन जानता है।
अच्छा, आप यहाँ पर बचपन से रह रहे हैं, अगर बात की जाए कि आ, जब आ, कई साल पुराने की अगर बात की जाए तो यहाँ पर आ, जो ये नदी थी वो ताजमहल को टच करती हुई जाती।
जी जी, आपने कहा पचपन बचपन से रहते हैं, मैं छप्पन साल से रहता हूँ। बचपन और छप्पन साल मैंने काफ़ी गंभीरता से देखा। जब से ताजमहल फ्री था, कोई टिकट नहीं थी, तब से ये जमुना नदी का किनारा बिल्कुल ताजमहल के साथ जुड़ा रहता था। तब नदी थी, अब कहाँ है नदी? प्रदूषण ही प्रदूषण है।
तो क्या लगता है कि जी ट्वेंटी जिस तरह से आ रहे हैं और जिस तरह से आगरा में भी काफ़ी मेहमान आने हैं यहाँ पर, तो उसको लेकर किस तरह की सफाई देखने को मिलती है? अगर जी ट्वेंटी का अगर जिस तरह की इस तरह की अगर हकीकत सामने आई तो किस तरह की छवि पर होते हैं?
साहब, जी ट्वेंटी के बारे में अगर काश ताजमहल से ऊपर आकर के नज़ारा देखा इन्होंने, मेहमानों ने, शायद शिकायत करेंगे, शिकायत करेंगे, कहेंगे कि क्या नदी के किनारा है, कि ये नाले के किनारा है, नदी का किनारा दिखाई नहीं दे रहा, काला पानी। आप देखिए हमारी नज़रों से और कैमरे की नज़रों से देखिए, काला पानी है, सफ़ेद पानी नहीं है।
तो आपने देखा कि यहाँ पर जो लोग हैं उनका भी कहना है कि जिस तरह से देखा जाए, एक नज़ारा दिखाना चाहूँगा, यहाँ से चंद कदमों की थोड़ी सा दूरी है, लेकिन वो कैमरे में थोड़ा दिखाई देगा, लेकिन जो गंदगी का नज़ारा है, मेरे कैमरा पर्सन से कहूँगा कि इसको जूम करके थोड़ा सा दिखाया जाए कि एक गंदगी का अंबार लगा हुआ है। ये वो जगह है यहाँ पर जो कह सकते हैं कि जो गंदगी के शहर का जो पानी है वो यहाँ एंट्री कर रहा है और गंदगी आपको साफ देखने को मिल रही है। हालांकि कुछ दिन पहले लिशी प्रिया नाम की एक लड़की ने यहाँ पर ट्वीट कर कर यहाँ की थोड़ी सी हालत तो सुधार दी है, लेकिन अभी भी कई कमियाँ देखने को मिलती हैं। अपने साथी प्रताप के साथ गोपाल शर्मा, Sea News Agra.